श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम दोस्तों आईए हनुमान चालिसा को आगे बढ़ाते हुए मैं हनुमान चालिसा की आगे वाली चौपाईयां आपके सामने प्रस्त करने की कोशिश कर रही हूं और हनुमान जी से मेरी प्रात्ना है कि वो मेरे क को इस कारे में सफलता दे हैं दोस्तों इसके पहले हम आगे पढ़ें क्यों न हम श्री राम स्थूती कर लें राम एक, राम राम दो, राम राम तीन, राम राम चार, राम पाँच, राम राम छे, राम राम साथ, राम राम आठ, राम नौ, राम राम दस, राम राम ग्यारा, राम राम बा, राम तेरा, राम राम चौदा, राम राम पंदरा, राम राम सोला, राम राम सत्रा, राम राम 19, राम राम 20, राम राम 21, जै श्री राम, जै श्री राम, जै श्री राम, जै श्री राम, श्री राम, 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 राम प्रभु मुद्र का मेली मुख माही जब हनुमान जी से ये बात हुई कि वो लंका जाकर सीता जी से मिलेंगे तब ये प्रशन भी उठा क्योंकि सीता जी तो हनुमान जी से नहीं मिली थी तो वो हनुमान जी को पहचानेगी कैसे उनको लगेगा कि शायद कहीं कोई राक्षस रूप बदल के आ गया इसलिए फिर हनुमान जी श्री राम जी की मुद्रिका अंगूठी लेकर गए अपने साथ अब अंगूठी पकड़ें कैसे क्योंकि उनको तो उड़के जाना था तो प्रभू मुद्रिका मेली मुख माही अपने मुख में उन्होंने प्रभू की मुद्रिका रख ली प्रभू की अंगूठी रख ली प्रभू मुद्रिका मेली मुख माही जलदी लांग गए अच्छरज नही और उस मुद्रिका का दूसरा कमाल ये हुआ कि उन्होंने पुष्वरम के तक्ट से लंका तक एक उसमें क्रॉस कर लिया प्रभु मुद्र का मेली मुखमाही जलदी लांग गए अच्रजनाही दुर्गम का जगत के जेते सुगम अनुग्रह तुम्रेते ते कितना भी कठिन से कठिन आपका कार्य हो बाबा की शरन में जाईए ये मेरा पूर्ण विश्वास है जो अपने मन कर्म और वचन से उनको प्रे करता है उनकी पूजा करता है तो उनका दुर्गम से दुर्गम कार्य भी इतना सुगमता से पूर्ण हो जाता है, इतनी सरलता से पूर्ण हो जाता है, कि आप सोच भी नहीं सकते हैं, दुर्गम का जगत के जेते सुगम अनुगरह तुम्रे देते, आपसे अनुगरह क्या, आपसे प्रार्थना की, तो दुर्गम कार जगत के जेते सुगम अनुग्रह तुम रेते ते राम द्वारे तुम रखवारे श्री राम के द्वार पर हनुमान जी रखशक थे कोई भी बंदा उनके वहाँ पर नहीं घुस सकता था कोई भी मतलब एक मक्खी तक भी नहीं वहाँ आ सकती थी हनुमान जी के रहते हुए इतना उन्होंने सकत अपना पहरा कढ़ा था राम द्वारे तुम रखवारे होधना अग्या बेन पैसा रे कोई भी अपना कदम भी नहीं रख सकता था राम जी के वहां पर अब इस दुनिया में सात सुह होते हैं तो सातों सुह जो व्यक्ति आपकी शरण में चला जाता है उसको सातों सुह मिलते हैं उसके सुखों में किसी प्रकार की कोई भी कमी नहीं रहती है पूरा मन कर्म वचन से अपने आपको श्री हनुमान जी को समर्पित कर दीजिए वो जादा कुछ नहीं चाहते हैं वो चाहते हैं आप बस श्री राम का भजन कीजिए जब आप श्री राम को पुकारते हैं तो हनुमान जी तोड़े से ले आते हैं तो हनुमान जी को यदि प्रसन्न करना है तो श्री राम का भजन किजिए और श्री राम को प्रसन्न करना है तो हनुमान जी को भजिए जै श्री राम, जै श्री राम, जै श्री राम, जै श्री राम